Hello friends, today I will show you 10 best hanging plant in your home. You can grow easily in your home. तो नंबर वन पे है money plant. Money plant is very very beautiful hanging plant. बहुत ही वेल नोन प्लांट है, सभी इसके बारे में कम ज़्यादा जान, जानते हैं। बहुत ही ब्यूटीफुल प्लांट है। सॉइल में भी ये प्लांट अच्छी से ग्रो होती है और वाटर में भी ग्रो होती है, लेकिन मेरा मानना है ये सॉइल में ज़्यादा अच्छी तरह से ग्रो होती है। ये बहुत ही एक अच्छी ब्यूटीफुल hanging plant है। ये कटिंग से बहुत ही अच्छी तरह से प्रोपोगेट हो जाती है, कोई प्रॉब्लम नहीं होता। Just take a little bit of cuttings और ये ग्रो हो जाती है। वाटर में भी आप ग्रो कर सकते हो इसको और आप इसको सॉइल में भी ग्रो कर सकते हो। बहुत ही ब्यूटीफुल एक hanging plant है। ये प्लांट आप ज़रूर लगाइए अपने घर पे, ये बहुत ही ब्यूटीफुल है। नंबर टू पे आता है friends turtle vine. Turtle vine भी बहुत ही खूबसूरत एक hanging plant है। ये जगह बहुत ही बुशी हो जाती है और जगह भर लेती है। आप कोई भी बकेट में लगाइए या टोकरी में इस तरह से लगाइए, बॉटल कट करके लगाइए, इस तरह से हैंगिंग करके आप ये लगा दीजिए, ये आप पूरा बुशी हो जाएगा और नीचे की तरफ ये आ जाता है। बहुत ही जल्दी ग्रो करता है। छोटा सा छोटा इसकी जो कटिंग है ये लग जाती है और एक एक स्टैंड से इसकी रूट आने लगती है। ये इसका बहुत ही रूट होता है, कोई भी जगह से ये बहुत ही अच्छी तरह से लग जाता है। छोटा सा कटिंग आप आपकी मिट्टी में आप थोड़ा सा डाल दीजिए, किसी की घर से लाइए या कहाँ से भी आपको मिले किसी भी जगह से, तो ये आप ज़रूर ग्रो कीजिए। एक बार आप अगर इसको घर में लाएंगे तो दोबारा लाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, ये खुद ही इतना सारा आपका प्लांट रेडी हो जाएगा। बहुत ही ब्यूटीफुल प्लांट है। नंबर थ्री पे है rheo plant. Rheo plant भी hanging plant के हिसाब से बहुत ही अच्छी प्लांट है। ये बहुत इसकी छोटी-छोटी फूल खिलते हैं, उससे सीड आती है, उसमें से ये प्रोपोगेट होती है। इसके अलावा भी इसकी साइड से साइड से बेबी प्लांट आ जाती है, इस तरह से इस तरह से भी ये प्रोपोगेट होती है। ये प्लांट आपको पार्क में देखने को मिलेगा। ये बाई कलर का है और इसकी एक ट्राई कलर का भी आता है, वो भी बहुत खूबसूरत है ट्राई कलर का। ये इस तरह से आप इसको हैंगिंग कर सकते हैं तो बहुत खूबसूरत लगता है। आपकी जो hanging basket है उसमें चार चांद लगा देगा। बहुत ही ब्यूटीफुल प्लांट है rheo plant. इसको बोट प्लांट भी कहते हैं। इसकी कटिंग भी बहुत इजीली लग जाती है, बिल्कुल लो मेंटेनेंस प्लांट है। ये प्लांट आप ज़रूर लगा सकते हो। ये बहुत ही खूबसूरत एक प्लांट है और ये प्लांट आप इस तरह से हैंगिंग करके लगा सकते हो।
नंबर फोर पे है Purple heart. Purple heart plant, ये भी बहुत खूबसूरत एक प्लांट है। ये आप देखिए इस तरह से आप हैंगिंग करके अब लगा सकते हो इसको। इसकी पर्पल कलर की छोटी छोटी हर्ट शेप का फूल आते हैं, फ्लावर खिलता है। बहुत ही जल्दी ग्रो हो जाते हैं, स्पेशली गर्मी के टाइम में, बारिश के टाइम में इसकी बहुत ज़्यादा ग्रोथ होती है। ये इसमें ये छोटी सी कटिंग से लग जाती है। कटिंग इसको लग, लगाने के लिए इसकी छोटी सी कटिंग आप लगा दीजिए, नीचे की पत्तियाँ हटा के तो ये लग जाती है। तो इसको ज़्यादा पानी मत दें, इसकी ज़रूरत के हिसाब से इसको पानी दें। नंबर फाइव पे है Tangled heart. ये भी बहुत खूबसूरत एक hanging plant है। ये सकुलेंट प्लांट है। इसकी पत्तियाँ फ्लशी टाइप का होती है और अंदर पानी रहता है। बहुत ही ब्यूटीफुल एक टेंगल शेप का इसकी पत्तियाँ होती हैं, जस्ट because इसकी नाम है Tangled heart. बहुत ही ब्यूटीफुल hanging plant है। ये भी छोटी सी कटिंग आप लगाइए किसी भी जगह से, ये भी लग जाती है और बहुत ही अच्छी तरह से इसकी ग्रोथ होती है और फ्लशी टाइप का थोड़ा सा पत्तियाँ होती है इसकी, अंदर पानी होती है। इस तरह से बॉटल कट करके भी आप इसको लगा सकते हो तो बहुत ही अच्छी ग्रोथ होती है। आप देख ही सकते हो बढ़ जाती है, बहुत ही जल्दी ये बढ़ जाती है। ये मेरी बहुत सी सारी जगह पे है। बहुत खूबसूरत प्लांट है, देखिए पूरा नीचे तक चला जाता है। ये hanging plant बहुत ही जल्दी ग्रो होती है और इसकी जो, इसकी भी इस तरह से रूट आ जाती है हर एक स्टैंड से और बहुत ही जल्दी ग्रो हो जाती आती है। ये भी बहुत बुशी हो जाती है, छोटी सी जगह पे भी फिट हो जाती है। उसके बाद है Syngonium. आप जानते ही हो Syngonium बहुत ही एक अच्छी ब्यूटीफुल hanging plant है, ये आप लगा सकते हो। इस तरह से पाइप प्लांटर मैंने बनाया था, किसी भी hanging प्लांटर में इसको लगा सकते हो। ये भी सॉइल में और वाटर में दोनों में ही प्रोपोगेट होती है। किसी भी बॉटल में पानी दे के भी आप इसको लगा सकते हो और सॉइल में भी ये प्रोपोगेट होती है। दोनों में ही अच्छी ग्रोथ होती है, सॉइल में ज़्यादा अच्छी ग्रोथ होती है। होम डेकोर के हिसाब से ये प्लांट बहुत ही अच्छी है। आप इसको घर की किसी भी जगह पे हैंग करके बहुत ही अच्छा लगेगा। ये ब्यूटीफुल प्लांट है। ये indoor plant है, आउटडोर में भी चलता है, सेमी शेड एरिया में भी ये चलता है। प्रॉपरली indoor plant ही ये है। उसके बाद आती है Porchulaca. Porchulaca भी बहुत ही अच्छी एक समर से रेनी सीज़न तक इसकी बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग होती है। इस तरह से ये वाइट कलर का है और ये वाला वैरायटी इसकी साइड वाला वैरायटी है पिंक कलर का। तो ये pink colour, deep pink, light pink, white, ये सब कलर में आती है। इस तरह से बॉटल कट करके आप इस तरह से हैंगिंग प्लांटर बना सकते हो और Porchulaca लगा सकते हो। Porchulaca बहुत ही जल्दी बढ़ता है, कटिंग से ग्रो हो जाती है। छोटी सी कटिंग आप लगाइए तो ग्रो हो जाएगा। तो इस तरह से फैल जाती है और इस तरह से आप अगर हैंगिंग प्लांटर बना ले तो ज़ीरो कॉस्ट का भी आपका हैंगिंग प्लांटर होगा और आपकी प्लांट भी रेडी हो जाएगी। तो Porchulaca की इस तरह से बहुत खूबसूरत कलर आती है। मेरे पास बहुत ये प्लांट है, ये प्लांट बहुत ही अच्छी तरह से ग्रो हो जाती है। उसके बाद है Wandering jew. Wandering jew भी बहुत पॉपुलर एक hanging plant है। इसकी पर, पर, पर स्टैंड से इसकी रूट निकलता है और very easily propagate हो जाती है कटिंग से। आपको अगर इसकी कटिंग मिले तो आप इसकी कटिंग लगा दीजिए तो बहुत ही जल्दी प्रोपोगेट हो जाती है। जल्दी इसका जो हैंगिंग प्रोसेस है ये बहुत नीचे की तरफ आ जाती है। बहुत ही खूबसूरत hanging plant है, पूरा आपकी hanging basket भर लेगा ये। इसकी ब्यूटीफुल पत्ती की कलर देखिए, बहुत ही ब्यूटीफुल पत्तियां हैं इसकी और बहुत सारी इसे ये बढ़ जाती है, जल्दी जल्दी बढ़ जाती है। आ, ये आप ज़रूर लगाइए अपने hanging basket में, ये बहुत ही ब्यूटीफुल प्लांट है। उसके बाद आती है Purslane. Purslane भी समर से रेनी सीज़न तक खिलती है इसकी फ्लावर। ये प्लांट थोड़ा सा पानी में नहीं दे पाई इसीलिए सूख गया है, तो ये प्लांट भी आप hanging basket में लगा सकते हो। ये बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है, इस तरह से खिला खिला लगता है और इसकी फ्लावर भी आती है pink colour, yellow, white, light pink, deep pink, बहुत सारा कलर इसकी आती है। ये भी प्लांट आप कटिंग से बहुत इजीली ग्रो कर सकते हो। बहुत डेलिकेट प्लांट है, छोटी सी कटिंग लग, लगाइए लग जाता है, लेकिन टूट भी जाता है। इस तरह से छोटा-छोटा फ्लावर खिलता है इसका। और ये प्लांट आप किसी भी जगह पे आपको मिले तो ले आइए छोटा सा प्लांट, तो वो ही लगा दीजिए, ये लग जाता है। इसके बाद फ्रेंड्स ये है Pandanus. Pandanus भी बहुत ही एक अच्छी hanging plant है। ये आप छोटी सी जगह देखिए, Pandanus और स्पाइडर प्लांट ये ऑलमोस्ट एक ही जैसे होती है, लेकिन स्पाइडर प्लांट अलग है। स्पाइडर प्लांट की स्ट्रैंड्स निकलती है, उससे छोटी-छोटी प्लांट आती है, उससे ये प्रोपोगेट होती है। और लेकिन ये प्लांट आपको जड़ अलग करके प्रोपोगेशन करना पड़ेगा, जड़ अलग करके ये प्लांट प्रोपोगेट होती है। साइड से साइड से इसका बहुत ये बुशी हो जाती है, तब जड़ को अलग करके ये प्लांट आप प्रोपोगेट कर सकते हैं। इसकी बहुत सारा वैरायटी होती है, ये वेरिगेटेड वैरायटी है और भी बैप्टिस्टी है, इसको बैप्टिस्टी कहते हैं, Pandanus बैप्टिस्टी। ये भी है मेरे पास। ये भी बहुत, ये थोड़ा सा बड़ा टाइप का होता है। ये प्लांट ज़रूर लगाइए hanging basket में, बहुत खूबसूरत लगता है। Okay friends, bye bye.